नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हादिरों आर्टिकल लंबर 125 कलवादा किया था तो आज बताना ही था अच्छा कल हम लोग ने बात की थी कि सुप्रीम कोर्ट के जज जो है 65 साल की आयोता काम करेंगे और भाईया काम करेंगे तुनका घर परिवार भी है पैसे की भी आओ स बेतन और आदी सलारी कहां से आएगी पढ़ते हैं क्या लिखा है उच्छितम नयालय के नया धीसों को ऐसे बेतन का संदाई किया जाएगा जो संसद विधी द्वारा तै करें अर्था सुप्रीम कोर्ट के जज की जो सैलरी होगी वो संसद के द्वारा निरधारित की जाए सिलाल कितनी है धाई लाक रूपिया है और अगर आप मुखने धीसों तो तो तीस हजार और जोड दीजेगा यह सुप्रीम कोर्ट के जज की सेलरी है ऑगर अगर आप मुखने धीसों तो दो लाक अस्य जार रूपिया प्रती मैने आपकी सेलरी है और जितने भी राज्यों के हाई कोट के मुखने आएधीस हैं, राज्य के हाई कोट के मुखने आएधीस, उनकी सेलरी दो लाग पचास जार होती है, बांकि जो सामाने जाज होते हैं, उनकी और कम होती सेलरी, तो ये तो सेलरी की बात आगे देखते हैं, और ये सेलरी डिसाइड कौन करेगा ये सैलिस संसथ दौरा डिसाइड की जाती है और जब तक इस निमित इस प्रकार का उपबंद नहीं किया जाता है तब तक ऐसे बेतन का संदाय किया जाएगा जो दूसरी अनसूची में निर्दिश्ट है अर्थात बेतन कलाप ने पढ़ लिया अनसूची नंबर दो में आई एक आगे कुछ और एक बाते और लिखी थी प्रतेग ने आया दीस ऐसे विशेशा अधिकार प्रिविलेज आर्टिकल 14 का अपवाद आर्टिकल 31 का अपवाद क्या है और भत्ते तथा अनुपस्थिती छुट्टी पिंसन के संबंध में ऐसे अधिकारों का जो सेलरी बेतन चुट्टी आने जाने का खर्चा सब कुछ जो निसूची दो में दिया गया उसके तैट मिलेगा और आगे इन फ्यूचर चलके संसद नए नियम के माद्यम सुनकी और सेलरी बढ़ा सकती है वो तो बढ़ा ही जा रही है अभी कितनी सेलरी तक आ गए किसी नया धीस के विशेशा अधिकारों और भत्ते में अनुपस्तिती छुट्टी या पिंसन के संबंध में उनके अधिकारों में उसकी नियुक्ती के पश्यात कोई अलावकारी परिवर्तन नहीं होगा कि धाई लाग रुपया सेलरी है तो अब तुमको कुछ दिन के बा उनों के जो जज होते हैं इनकी जो पिंसन होती है पिंसन दी जाती है केंदर के द्वारा सुप्रीम कोड और हाई कोड की जज की पिंसन कौन देता है केंदर सरकार देता है जबकि सुप्रीम कोड के जज की जो होते हैं उनकी सेलरी केंदर देता है और हाई कोड के जज होते आर्टिकल नमबर 126 के साथ हंसते मुस्कुराते रहें वीडियो पसंद आया तो लाइक जरू किजिएगा कभी दिल करें तो सेर भी करतीजिएगा